यह जो पेडियाफ आप लोग देख रहे हैं इसका मैं आधा आपको समझा चुके हूँ और अभी जो आधा रहता है वो मैं आपको समझाने वाले हूँ और यह स्पेशली यह जो पेडियाफ है यह स्पेशली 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 है स्पेशल एजुकेशन वालों और आपका response भी बहुत अच्छा आ रहा है तो वो मुझे बहुत motivate करता है कि मैं आपके लिए आगे भी और काम करूँ ठीक है तो हमने जो किया था लास्ट वीडियो में जो marathon 1 नाम से एक वीडियो है आप लोग देख लेना जिनोंने नहीं देखी है क्योंकि जब तक आप वो नहीं देखोगे तो आपको ये वीडियो समझ नहीं आएगी ठीक है तो हमने उसमें dyscalculia तक पढ़ा था आज हम बात करने वाले हैं ADHD की ठीक है तो ध्यान अभाव अतिक्रियाशीलता जो विक्रिती होती है इसको हम ADHD की फुल फॉर्म भी एक्सर एक्जाम में पूछ ली जाती है तो इसकी जो फुल फॉर्म है अटेंशन, डेफिसित, हाईपर एक्टिविटी डिसॉडर इसको बोलते हैं और मोस्ट इंपोर्टन है पेपर में कई बार पूछी जाती है तो इसे समाने भाषा में हम ADHD कहते है इसमें बच्चे आवेगों के नियंत्रन इनमें बच्चा ना आवेग जो होते हैं उसके जो इंपल्शन्स होते हैं उन पे काबू नहीं कर पाता उन पे नियंत्रन के समस्या होती है उनको और उनका ना ध्यान के इंदित नहीं हो पाता है ठीक है वो एक जगे पे concentrate नहीं कर पाते हैं और इस वज़े से वो class में ना मतलब in discipline create करते हैं और उससे जो अगर आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं teaching में दिक्कत आती है teaching में बाधा उत्पन होती है और अगर question आता है कि ADHD कैसा रोग है तो यह नायू तंत समंदी विक्रिती है या रोग है और बहुत important question है यह पूछा जाता है तो जिसमें समाने स्तर का असमाने स्तर का ध्यान आवेक तथा अतिक्रियाशीलता समलित होती है इसके अंदर ये बच्चे समय गात्मक रूप से अस्तर होते है मतब इनका जो emotionally balance होता है वो ठीक नहीं होता है अस्तर होते हैं कभी पल में हसना, रोना, गुसा करना बिल्कुल एक जमाटेंशन पाने के लिए कुछ-कुछ-कुछ चीज़े करना तो इस तरीके से ये बच्चे होते हैं और प्राथमिक स्थर में अगर हम primary level की बात करें तो यह लड़कियों से जादा लड़कों में जादा पाया जाता है ADHD और यह दि प्राथमिक स्थर के बच्चों पर हम इसका ठीक से manage नहीं कर पाए ठीक से इसको find out करके हमने diagnose करके इसका उपचार नहीं किया हमने तो फिर ये आगे तक ये problem जा सकती है बच्चे के इस विकार के लिए जैवी कारक जिम्मेदार नहीं होते हैं नहीं होते हैं तो बलकि कुछ आहार समबंधी कारक विशेश रूप से भोजन के रंग वा जंक फूर्ट था दूसरी और समाजिक मनों वगयानी कारण जैसे घर का वात है और पारिवारिक दिक्रिती जिम्मेदार माने जाते हैं तो इसके लिए जो है हमारे जैवी कारक इंपॉर्डट नहीं होते हैं बोजन से रिलेटीड अगर कुछ दिक्कत है या बोजन में जो रंग वगयरा जो क्यामिकल वगयरा होते हैं यह सब इसका कारण होते हैं और इसके अलावा अगर घर का महौल ऐसा है घर में लड़ाई ज अगर आप कुछ बात कह रहे हैं तो बच्चा पूरी नहीं सुनेगा दूसरा है अगर आप इसको को इंस्ट्रक्शन देंगे तो वह पालन नहीं करेगा इसका एक्जामपल देंगे समझाती हूं मेरी क्लास में भी एक लड़की है मतब बात पूरी नहीं सुनती है और कारेव खेल आदी में ध्यान की कमी होती है और समान खो देते हैं अपनी स्टेशनरी होती है इसके लावा भारी उतेजना का श्रिग प्रभाव होता है जैसे मानलो कोई चीज अग्दम सडनली ऐसे आई तो वह श्रिग प्रभाव पड़ता है उनके ऊपर ठीक है भारी उते और उते हैं और इंटरिन उती है और रहारा कोई कि बोले कि चलो हम खेल ले चले हैं तो इस स्टेशन खेले चल रहे हो और इसे बच्च आपने बहुत से देखे होंगे लेकिन हम ऐसे भी नहीं मान सकते हैं कि यह एडे अजरी एडेक है उन्हें बनी अगारा हम बहुत दब दोस्तों के पास बैठने के लिए तो एसन है कि वह बच्चा ADHD हो जाएगा चिक है तो बहुत हमें पूरा यह इन में से कुछ चार पांच लक्षान अगर किसी के अंदर है तो हम यू मान सकते हैं कि हां बच्चा ADHD से घ्रसी थे स्वचा लिद्वेवार करना अपने आप से कुछ वहवार करते हैं यह लोग और बहुत जलीली बात करते हैं और पहले सवाल शुरू होने से पहले ही उत्तर देते हैं मतब सुरू जो है वो पूरा होने से पहले ही आंसर कर देते हैं और अपनी बारी का तो इंतजार कर ही नही है और बीच में काड़ देते हैं तो यह एडी एजडी के लक्षन है अब इसमें आप उपचार कैसे कर सकते हैं इसको ठीक है तो यह सूत्र प्रियोग किया जाना चाहिए एक यहां पर सूत्र है जो की विराम लें ठीक है थोड़ा ठेहरें चिंतन करें और कारे करें तो इसमे यह एक सूत्र कारे करता है स्टॉप ठीक एक्षन ठीक है स्टॉप मतलब आप पहले रुक जाए दो मिनट एकदम ही विचार मत कर लीजे कि हाँ बच्चा एडी एजडी से पहले रुकिए चिंतन कीजिए कि हाँ इसके अंदर कौन-कौन से लक्षन है एक आदे लक्षन से आप नई फाइंड आउट कर सकते कि बच्चा एडी एजडी से ग्रसीत है और जब आपको लगे कि आप चिंतन कर ले आपको बिल्कुल कंफर्म हो जाए देन उसके बाद आप कोई एक्षन ले सकते हैं दूसरा है एक आगरता समय के सासत मेल बिठाने के लिए एक कारे को प पचास मिनट किया फिर चालिस मिनट रहा है ताकि बच्चा एक आगरता मतब ला पाए तीसरा है शिक्षक के निकटी इसके बैठने की विवस्ता की जाए जो कि नॉर्मली मैं भी मेरी क्लास में कुछ बच्चे हैं जो जिनको मतब स्पेशल अटेंशन की जरूरत है मेरे ड गाइड करता है इस तरीके से मैंने जो सिटिंग अरेंजमेंट है अपनी क्लास में किया हुआ है और आप लोग भी जो जो टीचर्स है आभी जो विडियो देख रहे हैं वो लोग भी इसे फॉलो कर सकते हैं या जो बनेंगे इस जस्ट आ काइंड असपास ही बठाएं और क काम करने के लिए अधिक से अधिक समय दें क्योंकि हड़बड़ी में तो यह कंप पाहर ने पाएंगा भी दॉन या तो स्टार्ट में करने के लिए थोड़ा सा टाइम देना दिरीरह दिरहां, गरूंसे stato 이제 प्र्षैन पूछो पूछो है इसा नहीं है फ्वेयर स्टीब रिटलिन नामक दवा एक अगरता में विधी करती है लेकिन विकार को ठीक नहीं कर पाती है एक दवा भी होती है तो यह पूरी तरीके से ADHD को कम नहीं कर सकती है अनुपयोग विवार पर ध्यान देना तो बच्चे अगर कुछ अलग से बिहेवियर कर रहा है तो हमें उस पर ध साहित करना है ठीक है अब आपको यह जो लर्निंग डिसेबिलिटीज है वो यहां तक समझ आ गई होगी अब हम बात करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट जो हमारा आगे है यह है विकलांगों के लिए पारित किये गए विभीन अधिनियम कुछ एक्ट्स है विकलांगों के लि पूछा जा सकता है कि जो मेंटल हेल्थ एक्ट है वो कब बना था या 1987 में कौन से एक्ट बना था तो यह आपको पता होना चाहिए तो इस नियम के अंतरगर्थ विकलांग बच्चों की दो प्रकार की सुविदाय दी जाती है तो क्वेशन यह भी पूछा सकता है कि कितने प्रकार के विकलांग बच्चों का इलाज होना चाहिए इस एक्ट के अंदर और दूसरा है मानसिक विकलांग बच्चों का पुररवास होना चाहिए तो मानसिक बच्चों का इसमें क्या है कि पुररवास भी यहां पर होना चाहिए उसके बाद है हमारा सेकिन भारतिये लिए प्रश्रिक्शन दी जाएगी और उनको वो ट्रेरणिक भी देंगे इसके अलावा सन 2000 में इस एक्ट में कुछ चेंजिस किये गए थे, कुछ संशोधन किये गए थे, तो वो संशोधन क्या थे कि सामाजिक नियाएवा अधिकारिता मंत्राले के अंतरगत यहाएक समयधानिक निकाय है, ठीक है, अब उसके बाद है भारतिय परिशद संशोधित अधिनियम 2000, RCA Amendment 2000, तो इस अधिनियम में प्रावधान किया गया कि भारतिय पुनरवास परिशद उन पेशवर वैक्तों के लिए अनुसंधान की सुविधाय प्रदान कराएगी, जो विकलांगों के छेतर में कोई भी अनुसंधान कारे करना चाते हैं, तो इसके अंदर य हमारा थार्ड है विकलांग अधिनियम, विकलांग वैक्ति अधिनियम, PWD Act 1995, तो इसमें यह जो है अधिनियम यह है तो 1995 लेकिन यह लागू हुआ था 1996 में, तो इस अधिनियम में साथ प्रकार की जो है निर्योगिता श्रामिल के गई थी, तो यह पूछा भी जाता है, तो इसमें पहला था अंधापन, और दूसरा है अलप त्रिष्टी, तीसरा है श्रवन बाधित, चौता है गामक बाधा, तो पांच्वा है निवारन योगे कुष्ट रोग, इसे हेंसन की बिमारी भी कहा जाता है, इंपोर्टन कोशन है, कोशन यह भी पुछा जाता है कि जो जो कुष्ट रोग है, उसको और क्या कहते है, उसको हेंसन का रोग भी कहा जाता है, तो इसे तवचा पर धब्य हो जाते हैं, और तवचा पर समवेदना का अभाव होता है, मतलब जहां पर भी यह तवचा पर धब्य होते हैं, उस धब्य पर आप कुछ भी करो, तो कुछ प्रड़ अधिक संहर्थिता कारण है सेवं थैं है मानसिक बिमारी में जो मेंटल इल्नेस होती है मानसिक लूप से बीमार लोगों के आच्छिन पर अचेत उदिशय का अधिक पढ़ता है ठीक है उसके बाइत है उपरुग साथ प्रकार के निर्योगिता है के लिए केंदर सरकार, राजे सरकारे, वस्थाने सरकारे समान अफसर देती है जैसे कि शिक्षा, वेवसाइग, प्रशिक्षन, रोजगार, आरक्षन, वितिसाइज्टा एवं आवास तो यह सब हमारी जो टिस्टिक लेवल है या हमारी जो सेंट्रल है और स्टीट लेवल की जो हमारी जो गौवर्मेंट है वो इनके अंदर जो भी निर्योगिता है उन सब को एजुकेशन में, फाइनेशली में सब में हेल्प करती है उसके बाद हमारा है चोथा राश्ट्रे नियास अधिनियम 1999 तो यह नियास एक समविधानिक निकाय है देखो इसमें में लिए अभी क्या है कि आपका एंटरंस टेस्ट है तो अभी मेरी कोशिश है क्योंकि बच्चे मुझे नहीं लगता कि थोड़ी बहुत कुछ ही लोगों को नॉलेज होगी इन सब चीजों कि क्योंकि मुस्टली ग टाइचन सब्कारा ना कि याद करेंगे क्या है तो आप सन याद कर लो कि ये पूछे जाते हैं और एक्ट कौन सा है वह याद कर लो ठीक है और चेंदर तो थोड़ा डेप्त में कम ही आएगा तो इतना प्रयोगने की ज़रुप नहीं जैसे यहां पर पूछ गया है कि साथ तो वह साथ निर्योगता है आपको जरूर पता होनी चाहिए आपको चार निर्योगता है दे दिया और इन में वहां से आप लोग इसे पढ़के खुद से भी डिविजन कर सकते हो और प्लीज कोई वर्ड इसमें कुछ समझ ना आया हो तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो तो कि इसमें हिंदी है तो मुझे लगता है हिंदी सबको अच्छे से आती होगी बट फिर भी विकलांगता के शिकार व्यक्तियों को आत्म निर्भर बनाना है तो यह जो एक्ट था यह था कि जो विकलांगता से ग्रसित हैं उन व्यक्तियों को इंडिपेंडिन्ट बनाना और इसमें दो प्रकार की विकलांगता शामिल की गई थी तो मैं भी बता रही हूं ना अजिस इसमें कौन-कौन सी है तो पहली है हमारी आत्म विवो या स्वल लिंटा जिसे हम आउटिजम बोलते हैं और हमारी दूसरी है मस्तिक्ष पक्षागाद ठीक है जो आउटिजम है मिस्टर खान एक मुवी है शाहरुक खान की उसमें वो जैसे बिहेवियर करता है उसका बिहेव तो यह एक सनायू तंत्र विकार है यह important है तो यह कैसा विकार है तो यह neurological disorder है सनायू तंत्र विकार है इस विकलांता में बच्चा भाशा को ना तो समझ पाता है और नहीं बोल पाता है और एक ही शब्द को बच्चा क्या करता है बार बार बोलता है तथा आपने संबंदिय को भी जानता पैचानता वो नहीं है जुड़वा बच्चों में 60% स्वालीनता होने की संभावना बनी रहती है जो जुड़वा बच्चे होते हैं उनके अंदर 60% चांस है कि वो आउटिजम से ग्रसित होंगे स्वालीनता अनिवानशिक कारणों से होती है देखो यह हमारे अ समाजिक नियोगिता शोशल इंपयमेंट होती है बच्चा समाज के साथ करनेक्ट नहीं कर पाता है नजरी नीची रखके बात करता है आई कॉंटेक्ट नहीं कर पाता है और संप्रेक्शन नियोगिता कम्निकेशन इंपयमेंट होती है बच्चा आई कॉंटेक्ट ही नहीं क बनाया जाता है यह इंपोर्टन्ट है इसको याद कर लेना उसके बाद हमारा है मस्तिश्क पक्षागात तो इसमें लकवा अधरंग और विद्यालों में विकलांगों के लिए चलाई जा रही योजना हैं पहली है चातर विकलांगों के लिए एक इकरित शिक्षा योजना त करना चाहिए मैंने बोला था ना कि इंटरेक्शन बना रहता है इक आदे कोशन के आंसर लिख दिया गर कमेंट में जो कोशन पूछती हूं बीच में तो यह योजना 1974 में शुरू की शुरू हुई थी तथा 1992 में शंशोदित हुई थी शंशोदित मतलब होते हैं कुछ चें कि अंतगत विद्याले के विकलांग बच्चे को कुछ सविधाय दी जा रही थी जैसे कि धन हो गया कुर्सी या कोई अन्य सहाय था यह योजना 1997 तक चली क्योंकि पहले इसे DPEP में बाद में सर्विशिक्षा अभ्यान में मिला दिया गया उसके बाद मादनिक सतर पर विकल चाले चलाता है यह में चार्टे की फूल फॉर्म तो यहीं पता सिल गई आपको चलो कोई और कोईशन पोचूंगे इसमें सभी नो प्रकार के विकलांगताओं के में मदद की जाती है यह यह योजना देश के हर विद्याले में पहली से बारवी के लिए सर्वशिक्षा अ प्रेंडली बनाए जाएंगे उसके बाद हम बात करते हैं विकलांग बच्चों की राष्ट्रिय शिक्षा नीती 2006 नेशनल एजुकेशन पॉलिसी फॉर परसन विज दिसेबिलिटी 2006 यह नीती 10 फरवरी 2006 को लागू की गई थी इंपॉर्टन डे और इंपॉर्टन सन है तो आप अच्छे से इसको याद कर लेना इसको सामाजिक नियाए एवं शशक्तिकर्ण मंतराले बनाता है और स्कूलों में लागू करता है मानव संसादन विकास मंतराले जो की MHRD है एक सहायक एजनसी की भूमी का आदा करती है अ जथा तीन वर्ष से छे वर्ष के बीच में विकलांग बच्चों की देख बाल वह ECCE का प्रबंद किये जाने का प्रापधान किया गया है ठीक है तो ECCE की फूल फॉर्म क्या है मैं ही बता जाती हूँ Early Child Care Education ठीक है Early Childhood Care Education ताकि छे वर्ष के आयू के बाद ये विकलांग बच्चे प्रथम कक्षा के लिए तैयार किये जा सके ठीक है उसके बाद है यह योजना 6-18 वर्ष के विकलांगों के लिए है तीन दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस मनाया जाता है तो यह सबको पता ही हो और यह आपको याद भी करना चाहिए उसके बाद है पाठे करम का संतूलन पाठे करम का संतूलन जो concept of curriculum है तो देखो पाठे करम होता क्य है पहले आप यह समझ ले जीए देखो पाठे करम मतलब curriculum करेकुलम का होता है कि हमें हमारे पास एक पूरा वह रहता है निर्देश होते हमारे पास हमारे पास एक guidance होत रिटन में कुछ चीज होती है जो के हमें ये गाइट करती है कि हमें क्या क्या करवाना है कौन से मन्त में करवाना है तो उसको हम करीकुलम कहते हैं ठीक है? तो होप आपको करीकुलम का मतलब समझ आया होगा तो अध्यापक के पास पाठे करम तो एक होता है परंतु छातर अलग अलग योगता के होते हैं देखो जिसे आप एक टीचर है और होंगे भी और बनने भी वाले होंगे तो आप एक टीचर है और आपके पास करिकुलम एक ही होता है ठीक है आपको करिकुलम दे दे कि यह है यह आपको पुरे साल भर में पढ़ाना है लेकिन कि आपके पास एक ही बच्चा है ऐसा नहीं है ना आपकी क्लास में 40-50-30-30 जितने भी बच्चे होंगे और हर बच्चा हर बच्चा एक दूसरे से अलग होता है कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो समने वाले कि जैसा हो 40 बच्चे है तो 40 बच्चे अ लग लग होंगे, तो हर बच्चे को उसके योगिता के अनुसार पाठे करम सिखाया पढ़ाया जाना चाहिए, अब हमें गौवर्मेंट यह भी कहती है, कि आप करिकुलम तो हमें एक ही मिलता है, लेकिन हमें हर बच्चे को ध्यान में रखके पढ़ाना है, तो इसमें हमारी ह strategies होती है, जो हम जो पढ़ाने का तरीका अपनाते हैं, वो ऐसा होना चाहिए, ताकि एक जो जिसका दिमाग पढ़ने में बहुत अच्छा है, जो प्रतिबर शाली है, वो भी उस चीज को समझ सके, और जो बच्चा बिलकुल डाउन लेवल पे है, वो भी उस चीज को समझ स चीज को समावेशन, मतलब इंक्लूजन करना, तो समावेशन में बैसिकली क्या होता है, कि नॉमल स्कूल होता है, खासी, सॉरी फॉर दिस, देखो, नॉमल स्कूल होता है, उसके अंदर नॉमल बच्चे जाते हैं, और एक होता है स्कूल जहां पे स्पेशल नीट्स वाले बच्चे जाते हैं, तो अभी गॉर्मेंट ने क्या रूल किया है, कि जो स्पेशल नीट्स वाले बच्चे होते हैं, वो अलग स्कूल में जाते हैं, तो उनको अलग फीलिंग आती है, कि हम अलग है, और कहीं न कहीं न उनको ऐसे हीन भावना आते हैं, तो इसके लिए गॉ का कॉंसेप्ट दिया गया है हर तरीके का बच्चा साथ पड़ेगा एक छोटा सा मतलब मैं एक एक एक्जामपल देना चाहूंगी यहां पे जब मेरा जो टीचिंग एक्सपीरियंस प्रोग्राम था मेरा जब फर्स्ट यहर में थी डाइट के तो मुझे इंक्लूजिव एज मैं पढ़ाया भी हो तो मुझे ध्यान नहीं था और जब मैं क्लास में गई तो मेरी क्लास में ऐक बच्ची थी जो सुन नहीं सकती थी तो मतलब दो-ती दिन हो गये मतलब मुझे फिर पता चला कि यह बच्चा सुन नहीं सकता फिफ्ट खास का बच्चा था और उसके לפth क्ल आपने एक काम करो इसको नो दूसरे स्कूल में डाल दो मुझे नहीं पता था कि यह रूल वगेरा आचुका है और ऐसे नहीं बोलना चाहिए था रूल नहीं भी आया हो तब एक तरीकी से गलत है ना कि हम बच्चे को अलग दिखा रहे हैं तो मैंने उनको बोला कि हाँ इसका प्ड़ा रही थी तो मुझे याद है मैंने तो मैं बहुत गलत किया मैं मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था पता नहीं नो ने कहीं अडमिशन करा ना लिया हो क्योंकि हम तो दो महीं निकले जाते हैं तब मैंने मैं से यह चीज़ वो कहते ना मतलब अपनी गल्टी मानना त तो यह मेरी गलती रही थी तो इसलिए को कि लेक ओफ नॉलेज तो इसलिए आपको यह चीज मैं बता रही हूं कि हमें हर बच्चे को स्कूल में रखना है किसे बच्चे को एडमिशन के लिए मना नहीं करना है और किसी बच्चे को हमें अलग नहीं दिखाना है कि तुम उस से कम हो या तुम उसे जादा हो हर बच्चे को हमें साथ लेके चलना है तो इंक्ल्यूजिव एजूकेशन का कॉंसेप्ट हमें यही कहता है ओप आपको समझ आया होगा मेरे एक्जामपल से भी तो उसके बाद है देखो समवेशी शिक्षा में प्रियोग होने वाली अवधारने कौन-कौन सी है तो पहली है संस्तान रहित शिक्षा विगलांग बच्चों को विशिष्ट विद्यालों में नहीं भेजें ठेक है तो संस्तान रहित शिक्षा होनी चाहिए हम बच्चों को स्पेशल विद्याले में नहीं नहीं हैं पर जल्ट स्कूल कोई सबसे निटका है। तो उसके लिए हमें sign language यूज करने पड़ेगी, तो उसके लिए वो हमें भी तो आने चाहिए, तबी तो हम बच्चे को करा पाएंगे, तो गे मेलनी होता है इसका, तो हमें बच्चे को ऐसा नहीं बोलना कि भई आप अलग स्कूल में चले जाओ, जो कि मैंने बोला, और उस समाने विद्यालों में पढ़ते समय विकलांग बच्चों के मार्ग में आने वाली वाधाओ को न्यूनतम कर देना, देखो हम कम तो नहीं कर सकते हैं, तो जैसे मानलों को बचा चल नहीं सकता है, तो वो कैसे इसमें बास्केट बॉल नेट में डालेगा, तो हम यह जो थोड़ा नीचे कर सकते हैं, है ना, तो समझ गए ना, तो हमें जो स्पेशल नेट्स वाले बच्चे हैं, उनके लिए जो बादाहाई आती है, उनको थोड़ा सा कम कर देना है, क्योंकि पूरी तो हम भी निमिटा सकते हैं, तो जितना हो सके, उनके लिए कम करना है, उनको इसे environment देना है कि वो बिल्कुल भी अलग ना समझे और बिल्कुल नॉर्मल बच्चों की तरह वो भी पढ़ सके उसके बाद है मुख्य धारा तो सभी विकलांग बच्चे अपने आपको समानने बच्चों के जैसे ही समझे बिल्कुल भी अलग नहीं समझना है उसके बाद हम बात करते हैं बुद्धि लब्दी- आइकु के अधार पर माल सिंग विकलांग बच्चों के प्रकार आइकु ठीक है तो नर्सिंड जो बिल्कुल नर्सिंड के जरूरत होती है तो इसमें बुद्धि लब्दी 0 से 25 होती है ये कुछ भी सीख पाने में आसमर्थ होते हैं बिलकुल नर्सिंग केर इनको चाहिए होती है और इनको हमेशा किसी न किसी दूसरे व्यक्ति की जरूरत होती है उसके बाद है ट्रेनेबल यानि प्रशिशनी है तो इनका जो IQ होता है ठीक है जो intelligent questions होता है वो 25 से 50 होता है इसको बहुत कम प्रशिशित किया जा सकता है थोड़ी बहुत ट्रेनिंग हम दे सकती है और कभी-कभी इनको देख भाल के जरूरत पढ़ सकती है तीसरा है हमारा शिक्षणी यानि आजुकेबल तो इनका जो IQ होता है वो 50 से 75 होता है और इनको हम कुछ सीमा तक पढ़ा भी सकते हैं चौता है हमारा नियमी त्रोप से शिक्षणी होगे जो नॉर्मली रेगुलर्ली आजुकेबल है इनका जो IQ होता है वो 75 से 90 होता है और इनको समाने बच्चों की तरह हम अपने क्लास में पढ़ा सकते हैं तो यह आप IQ याद कर लेना कि कौन से नंबर पर IQ कितना होता है जैसे कोई नर्सिंग केर वाला की IQ कितनी होती है तो यह थोड़ा सा आप लोग याद कर लेना उसके बाद है यह एक शोटा सा नोट दिया हुआ है जैसे हम लोग समानने है अगर आप नर्मल टीचर है और आपकी क्लास में कोई स्पेशल निर्स वाला बच्चा देखो आप पढ़ाओगी तो सही उसको लेकिन अगर जादा ही बच्चा स्पेशल निर्स है उसको तो जो भी स्पेशल एजुकेशन का कोर्स कर रहे हैं वो उनको पढ़ाते हैं तो उनको इक अलग से सेपरेट रूम मिलता है उनको सारी फैसलिडिज मिलती है और फिर वो अलग से उन बच्चों को पढ़ाते हैं ठीक है बच्चा आपकी क्लास में आएगा आप अटेंडिंस वगेरा लेंगे और हफते में तीन दिन या दो दिन जो जितने दिन भी स्पेशल एजुकेशन वाला टीचर होता है वो उन कौन से इंस्टिटूशन से तो प्लीज इनकी फूल फॉर्म्स भी आप लोग याद कर लेना तो पहला है दिश्टे बादतों के लिए राष्टे संस्थान जो की दहरा दून में है ठीक है तो एन आई वी एच तो नेशनल इंस्टूट फॉर वीजुली हैंडिकेप इस संस करते हैं तो उनके लिए ट्रेनिंग देता है और इसके जो सेंटर्स हैं टीचिंग सेंटर्स हैं कोचिंग के ट्रेनिंग के लिए तो दिल्ली मुंबे कोलकता और मदरास में हैं ठीक है और इसके लावा हमारा है सेकेंड है जो अली यावर जंग बधिर राष्टे उधान य सिकंदराबाद जो कि आहंदर परदेश में है और राष्टे पुनरवास प्रशिक्षन एवं अनुसंधान संस्थान कटक उडिसा शार्डिक विकलांग संस्थान जो कि नई दिल्ली में है राष्टे विकलांग वीत एवं विकास निगम नई दिल्ली 1997 से समाजिक नियासवस श्रक्तिकर्ण मंत्राले द्वारस तापिक रोजगार है तो वीति साहता देती है उसके बाद है प्रतिबाशाली चात्रों के लिए मुख्य कारेकरम प्रतिबाशाली जो गिफ्टेट सुड़न्स होते हैं जो मतलब एक्स्ट्रा ओर्डरी होते हैं तो उनके लिए कौन- उनको होमवक दिये जाते हैं और सामुदाइक सेवा जो कम्यूनिटी सर्विस होती है और उनके लिए शेक्षिक ब्रह्मन भी आयोजित किये जाते हैं अब प्रिथी करन ठीक है जो सेजरेशन होती है तो विशेज कक्षाएं ठीक है और और इसके अलावा विभीन चातरवर प्रतियोगी परिक्षाओ है तो तैयारी देखो जो गिफ्टड बच्चे होते हैं उनको कुछ कारे करम है जैसे यह मैंने बता दिया है इसके अलावा उनको अलग से क्लास भी दी जाती है जैसे आपको कोई बच्चा किसी और चीज में अच्छा है मालो संगीत में अच्छ होती है हम उसके लिए उनको तैयार करते हैं शुगल या रूची विभाग जैसे की विग्यान कलब और हम उनको और बी जो स्कूल में जो भी एक्टिविटी वगएरा होती है उसमें हम उनको पार्टिस्पेट करने के लिए मोटिवेट करते हैं और ऐसे रलेशन जो इसको माले जैसे अब लगता है कि मालो जैसे हमारे इंडिया में कोई 3rd class का बच्चा है और हमें यह दिख रहा है कि वह बच्चा पांच पीपर पास कर सकता है मतलब 5 थी पढ़ाई वह कर सकता है उसका माइंड ऐसा है लेकिन हम फिर भी उसको 3rd में पढ़ा रहे हैं लेकिन क जहां पर बच्चे के अंदर हमें लगता है कि अबिलिटी है कि वहां का पढ़ सकते हैं तो हम उसे आगे बेज देते हैं क्योंकि जो बच्चे को जो बिल्कुल God gifted होते है जो extraordinary होते हैं वह बोर हो जाते हैं क्योंकि वह चीज़े उन्हें आते हैं फटा-फट करके तो ठीक ह है तो इसका कुछ अबी इंडिया में आएगा कि नहीं है तो इसके बाद है एक नोट दिया हीा है यह तो छोड़ है इसका तो कुछ इतना कुछ खास काम नहीं है अभी हमारे हैं कुछ महतवपून तत्थे तो यह अभी हम लोग पढ़ेंगे टीके आई इसक काम वीडियो कुछ महत्पुन तथे अब हम लोग करने वाले हैं बहुत इंपॉटन है तो इसमें है संग्रथित अधिगम जो इंबेंडेंड लर्निंग होती है वो क्या होती है इसके अंतगर सीखने में आशक्त बच्चों के संदर्वों में तत्काल सम्मर्दन प्रदान करना सयोग बल द है जो अगर कुछ गल्ती कर रहा है हमें इसको तुरंट वो देना कि हाँ बिटा नहीं ऐसे करना है तो यह इसके अंदर आता है इसको मैसी लर्निंग बोलते है उसके बाद है सहकारी अधिगम तो वही बच्चों को साथ में कोपरेटिव लर्निंग एक तरीकी से कह सकते हो स जाए पाटी पियर टुटोरिंग तो इसमें बच्चा वही है कि मतलब वही है कि एक इंटालिजन बच्चा होगी तो उनकी पियर लर्निंग होती है बच्चा एक दूसर सीखते है जो इसको इस अधियान देता है और इस अधिक से दोनों आपस में सीखते है दूसरे से जो बच्चे इंटेलिजन्ट है तो लर्निंग डिसेबिलिटी उसको नहीं होगी ऐसा नहीं है वो भी लर्निंग डिसेबल हो सकता है आखलन के होता है कि विशेश अवेशता वाले बच्चों का आखलन उनकी शमता शमता वसीमाओं को ध्यान में रखकर किया जाना चाहिए जो special needs वाले बच्चे होते हैं उनका जो हम आखलन करते हैं जो assessment करते हैं वो हमें ऐसा नहीं है कि उनमें कहके कमी है उसी को नहीं हम उनके अंदर कहके योगिता हैं कहके skills हैं सभी चीज़ों को हमें ध्यान में रखकर उनका जो है assessment करना चाहिए उसके बाद हमारा है चाहतरों के रहे लेबलिंग नहीं करनी है लेबलिंग नहीं चाहिए उसको बहरा है आप कि वह बहरे इधर आ या ए बहरी इधर आ तो को दिखाईन देता है कुछ इस तरीके से माला हमें लेबलिंग नहीं करनी है जो कि बहुत गलत है और एक ना ऐसा नहीं है कि हम जो डिसेबल बच्चे हैं उनी की साथ ऐसा करें और नॉर्मल स्कॉल में भी होता है कोई बचा बच्चे की लेबलिंग ना करें तो यही है इसके अंदर उसके बाद है हमारा जिला प्रात्मिक शिक्षा कारेकरम तो डीपी एपी तो फुल फॉर्म इसकी पूछ ले जाते है डिस्ट्रिक प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम यह कारेकरम देश के अती पिछडे डेट से अधिक जिलों में विकलांग लड़कों वा लड़कियों की लड़कियों वा अनुसूचित जाती वजन जाती बच्चों वा उनके निवास थान के निकट पात्मिक शिक्षा उपलब्द करवाता है यह 1994 में शुरू हुआ था यह पूछा भी जाता है कि कब शुरू आता जैसे कि D को B पढ़ना, So को Was पढ़ना, M को W पढ़ना और डिसलेक्सिया में क्या होता है कि मस्तिक्ष के दोनों गुलार्थ ठीक से काम नहीं करते हैं इस ग्राफिया ग्राफ करने से रिलेटिड है मैंने बताया था कि राइटिंग ट्रॉबलम है, स्पेलिंग, हैंड प्लीज मैराथवन वन से एक वीडियो है आपको थम्निल में दिख जाएगा उसको प्लीज देख लेना मैंने यह पूरा अच्छे से बताया है उसके अंदर उसके बाद हमारा फोर्थ है हाइपर एक्टिविटी ध्यान का अभाव लिक ओफ कंसंट्रेशन इसके अंदर होत अब बात करते हैं डिस्प्रेक्सिया डिस्प्रेक्सिया में क्या होता है यह ग्यान इंदरी एक इकरन अक्षमता है जिसके कारण बच्छा हाथ वा आँखों में समनवे नहीं रख पाता जैसे पैंसिल ना पकड़ पाना या बटन बंद ना कर पाना ठीक है तो यह हमारी ग अब ऐसे उडिस्प्रेक्ष इंदर कि अब इस यह था पाता है तो कौन सी यह डिस्प्रेक्सिया है तो इसा मैं किसी चुन फ्रेक्षिया राए या लिलितिन करें चृटि commit को दिस्प्रेक्षनम दिश्मतिक्सिया की बात आप¯ash श्मझ नहीं की आफ दिस नहीं करें इसमें देखो होता क्या बच्छा। तुटलार बोलता है। गदी अधिकर नहीं बता पाता है अपनी बाते। इसमें हमें हमें क्या है? हमें क्या है गदार शुख बल रहा है कि हम οιसे समझ नहीं आहां पहरा है कि हम अधिकर active inflammation ऋले है। उसके बाद हमारा है डिस्थीमिया यह important learning disabilities है most important है तो यह आपको जरूर करनी है अब है डिस्थीमिया तो mood disability है एक अफसार जो भावनात्मक विकरती है तो यह एक depressive mood है mood से related है और उसके बाद है डिस्मैमोग्राफिया सिम्रिती दोश है ठीक है memory disability है और सारे ही important है जो starting में चाहर कर आए थे वह most important है dysgraphia dyscalculia और dyslexia यह तीन most important है यह पूछे ही पूछे जाएंगे इसके लावा यह भी आप लोग कर लेना उसके बाद है हमारा autotexia श्रवन बादा है सुनने में दिक्कत आती है इसमें बच्चों को ठीक है उसके बाद हमारा है द्री ध्रूबिये जो bipolar होता है तो यह एक मानसिक अफसाद वा उन्माद है अब है monoplasia एक हाथ या एक पैर प्रभावित होता है इसके अंदर parapalsia तो दोनों हाथ या दोनों पैर इसमें affect होते हैं उसके बाद है hemipalsia तो इसमें क्या होता है कि एक तरफ का हाथ और पैर प्रभावित होते हैं ठीक है अब है quadripalsia दोनों हाथ और दोनों पैर चारों प मुझे भी देखना पड़ेगा गूगल पे चलो यह देखके बताना बाकी में इसको कमेंट में डाल दूँगी था क्या है इसका मुझे भी थोड़ा सा आइडिया नहीं है उसके बाद है हमारा एपिलेस्पी तो यह है कमवलजिव डिसॉडर इसमें वैक्तिको मेरगी के दोरे पड़ते हैं हमारा एटी नमबर पे है गलूकॉमा तो गलूकॉमा में नेत्रो में उच दाब से रेटीना का श्रतिगस होना कहलाता है उननी से हमारा कैट्रोएक्ट तो मद्दे वरित दवस्ता में नेत्रो रोग होता है उसके बाद भीस है गामक बादा जो लोकोमोटर डिसिबिटी होती है इसके अंदर हमारा पोलियो हाई बीपी प्रसफ के दुरान यह सब हो सकता है ठीक है मतलब जो हमारी गामक बादा हो प्रसफ की दौरान तो यह गर्बा वस्ता के दौरान हो सकता है मदू में ट्राइसोमी प्रसफजन्म प्रसफजन्म, स्मॉल ब्रेन चोड पीलिया एन्जो एनॉक्सिया 22 नमबर पे है भारत में चार से पांच परतिशत वेक्ति विकलांग है 23 का है यू एनो ने सन 1975 में विकलांगों के अधिकारों की घोशना की थी सन 1981 में अंतराष्टे विकलांग वर्ष मनाया गया और 3 दिसंबर को हर साल अंतराष्टे विकलांग दिवस मनाया जाता है 1983, 1992 तक निश्टक्ट जनो हेतु शन्युक्त राष्टे शंग दशक मनाया गया था सन 1989 में बाल अधिकारों पर अधिवेशन आयोजित हुआ था 32 अविदन कानुचे 46 कमजोर वर्गों की देख भाल करने पर बल देता है एक गरित बाल विकास एवं सेवा कारेकरम 0-6 वर्ष के बच्चे इसके अंदर शामिल है सरवशिक्षा अभियान में 6-14 वर्ष के बच्चे शामिल है I.E.D.S.S. योजना में 14-18 साल के विकलांग बच्चों को शामिल किया गया है एटार्ट नामक प्रेंच ने विक्टर नामक 12 वर्ष जंगली लड़के को पढ़ाने का परियास किया जिसे 9 मास की उम्र में जंगल में छोड़ दिया गया था एटार्ट को प्रथम special teacher माना जाता है most important question है कि सबसे पहला special teacher किसे माना जाता है तो एटार्ट इसका नाम था तो ये आप याद कर लेना और जंगल बुक एक movie है वो आप लोग देख सकते हो कुछ-कुछ इस story से ही related है वो उसके बाद हमारा है सन 1882 में फ्रांस के सैग्विन वर पैरिस में मंद बुद्धी बाल को हेतु प्रतम school खोला सैग्विन को मानसिक मंद बच्चों के बहुत बड़े शिक्षक के रूप में जाना जाता है मॉन्टेसरी शिक्षा पतती सैग्विन द्वारा विक्षित शिक्षा प्रणाली तथा फ्रॉबल की किंडर गार्डन शिक्षा प्रणाली का ही विक्षित रूप है उसके बाद है लूई ब्रेल का जन्म फ्रांस में सन 1809 इस्वी में हुआ सन 1821 में उन्होंने ब्रेल प्रणाली का विश्कार किया ब्रेल प्रणाली को सन 1832 में स्वीक्रित किया गया उसके सम्मान में भारा सरकार ने सन 2009 में 2 रुपे का सिक्षा जारी किया उसके बाद है ब्रेल रूलर चांदा कमपास के कमपास से दृष्टे हेन भी आकृतियां बना सकते हैं ब्रेल में 6 गाठे वा 6 बिंदू वाले लिखने का सरलता मुपकरन है ये most important question है पूछा भी जाता है सीड़ वगेरा में DTSP में भी पूछा गया है ब्रेल लिपी में कितने बिंदू होता है 6,8,4,2 ऐसे confusion के लिए टुछाती है 6 और 8 में तो मुझे हमेशा ही रही है तो इसका आंसर 6 होगा ब्रेल टाइप राइटर की तरह 6 बटन और एक स्पेसर होता है भारतिय ब्रेल इंग्लिश ब्रेल पर आधारी ते इसमें 26 से अधिक वर्ण है ट्रेलर फ्रेम ट्रेलर फ्रेम क्या है तो ट्रेलर फ्रेम भीन भीन संख्याओ है तो इसमें अश्टकोन ये छेद होते हैं और मैंने एक आपको करवाया भी हुआ है आप लोग MP भोज की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो मैंने प्रॉपर एक वीडियो करवाई हुई है जो भी हमारे जो लर्निंग टूल्स है उससे रिलेज़ड उसके बादे दृष्टी बादितों के लिए उपकरन दृष्टी बादितों के लिए कौन-कौन से उपकरन है ब्रेल है टॉकिंग कैलकुलेटर है अबेकस है ठीक है और नमबर कॉंसेप्ट में बहुत हल्प करता है अबेकस और कैलकुलेशन और सॉरी यह जो हमारा कैलकुलेटर है जो स्टॉकिंग कैलकुलेटर है उसके बाद हम अबेकस की बात करते है अबेकस यंत्र या गिन तारा जिसे हम कहते हैं चौकटा होता है जिसमें कई तार लगे होते हैं तो अबेकस आपको पता ही होगा इस टारीब से कुछ होता है और इनमें मुंगे के लकड़ी के मन के लगे रहते हैं और इसकी आगे पीछे करके बच्चा गणना कर सकता है अब हमारा है 44 जीन प्याजे एक जीब बेग्यानिक थे उनका जन्मनों अगस्त 1896 इसवी को स्विजर लेंड में हुआ था इनकी जो पुस्तके हैं इनकी बुक्स भी पूछी जाती है इनकी जो तो इनकी जो थी वो में चार पार्ट में डिवाइड थी तो यह मोस्ट इंपोर्टन है यह पूछा जाता है तो पहली है जन्म से दो वर्ष दूसरी है दो से साथ तीसरी है साथ से ग्यारा और बाद में है ग्यारा से पंद्रा तो पहली वाली को हम समवेदी गामा कहते हैं दूसरी वाली को पूर्व किरियात्मक तीसरी वाली को स्थूल किरियात्मक और चौती वाली को आपचारी किरियात्मक यह प्याजे की थोरी बहुत important भी है और बहुत confusing भी है तो इसकी थोरी में एक बार अच्छे से समझाओंगी अभी आपका exam निकल जाए आगे in future आपको इसकी ज़रूरत पड़े क्योंकि प्याजे की question पूछे ही पूछे जाते हैं तो अभी तो आप इनके सिर्फ level याद कर ल उसके बाद हमारा है उसके बाद है शीशू में जन्म से जो योजनाएं पैदा होती है वे क्रियाशील होती है प्याजे उन्हें प्रतिवर्ती क्रियाएं कहते हैं ग्यानादमक्विकास जन्म से शुरू हो जाता है ऐसा प्याजे का मानना है 50% बदीरता का कारण अनुवान चिकता है अगर 50% कोई बच्चा अगर बह रहा है तो उसका 50% कारण उसके जो जीन्स होते हैं ओडियो मीटर एक ऐसी मशीन है जिसमें श्रवन अक्षमता की जाज की जाती है विशिष्ट विद्याले जो special school होते हैं वो 8 km की परीदी में होने चाहिए microphone sound energy converted in electronic energy तो ये sound energy को electronic energy में convert करता है earphone electronic energy converted in sound energy गति समवेदी शिक्षारती कौन होते हैं ये एक ऐसा शिक्षारती होता है जो केवल करके ही सिख सकता है ना कि बताने और समझाने से तो अगर गति समवेदी शिक्षारती कैसे होते हैं तो ये आप बता सकते हो कि ये बोलने और समझाने से नहीं करते हैं कोई काम ये खुद से करके सीखते हैं ठीक है उसके बाद हमारा है श्रवे द्रिश्य उपकरन तो audio visual aids तो देखो श्रवे एवं द्रिश्य उपकरन जैसे चलचितर हो गया चलचितर हम लोग उसको कहते हैं वीडियो को और फिर टी भी है और श्रवन उपकरन फोनोग्राम रेडियो स्रिफ हम जो सुन सकते हैं द्रिश्य श्रवे जो हम सुन भी सकते हैं देख भी सकते हैं और द लुटेटिन बोर्ट, स्लाइट, रोजेक्टर, एंडिसकोप, ठीक है, और एपी, डेसकोप, संगरहाले, ग्राफ, नक्षे, मॉडल, पोस्टर, वस्ते विक वस्ते, जी यो बोर्ट एक है, तो यह ऐसे हैं, देखो जो हमारे जो टीयल महते हैं, टीचिंग रणिग में तीन तो यहां पर टेलिविजन के बारे में थोड़ा पताया गया है कि टेलिविजन तो भारत में विद्यालई TV का प्रारम अकाश वानिने सन 1971 में इसी में फोर्ड फांडेशन तथा शिक्षन निदेशाले द्वारा शुरू किया गया था दूर दर्शन के शेक्षनिक चैनल ग्य एक बर्यात कर लेना इंपोर्डन है सूचना एवं प्रसाडन मंत्राले द्वारा 1982 में राष्टे सैटलाइट इंसेट की स्थापना की और 20 सितंबर सन 2004 को एडूसेट सैटलाइट NCERT वा इगनु वा इसरो द्वारा मिलकर सापित किया गया जिसकी सहायता से दूर दर्शन ग्यान दर्शन चैलल 24 घंटे शेक्षक कारेकरम प्रसुत करता है फिल्म में क्या होता है गति शीलता आतीती घटनाओं को पढ़ाने में NCRT के पास 16 किलमिटर की लंबी फिल्में है ठीक है NCRT किस था अपना कब हुई थी कमेंट सेक्शन में बताना मुझे अब हैं फिल्म पट्टी है फिल्म पट्टी हम पिक्चर्स को बोलते हैं जो पिक्चर्स होती है और चलचीतर हम वीडियो को बोलते हैं फिल्म पट्टी होती है अविशकार इसका 1920 के आसपस हुआ था धृत्ते विश्वयुद के दुरान दो प्रकार की थी मूख और सवाक ठीक है उसके ब प्लास्टिक जी परियोक प्लास्टिक के फिलेसे में गथा की पर सब्सक्साइब सरस्क्राइब थे भीडिन बोड की पेस्ट करें के उसा भीडियोग परियोकी जीन ne saksi को रफ करों थे भीडिन कए तुछा हमें सब्सक्न स्कूल तो पीपिटी आईप शुल चाचते हो ठीक के लाग पीपिटी होती है उसमें पूच्छ सीथर होता है रेडियो है आपको पता ही है कोई भी अपनी खबर बगार हो गई ग्राममफोन कंता है रिकॉर्ड टयार करकी छातल को सुनाया जाता है और अमिरिका के मिनसेटा राजे म तेने जासी साथ स्कूलों में इससे शिक्षन होता है लिंग्वा फोन क्यों होता है most important है लिंग्वा फोन ग्रामो फोन जैसा होता है यह विदेशी शब्दों के उच्छारण बाशन दीखने में कवीता शिक्षन में उप्योगी होता है उसके बाद है चित्र विस्तारक यंत तो चित्र विस्तार गेंदर चित्र को बड़ा करके इसमें देखा जा सकता है उसके बाद है हमारा चित्र दीप तो चित्र दीप में क्या होता है कि यह मैजिक लाल टेन है स्लाइट का प्रतिवम दिखाने में परयोग किया जाता है प्रोजेक्टर आपको पता ही है फ्लैनल लकड़ी बॉर्ड पर फ्लैलन्च उड़ा होता है चित्र को ड्राइंग पिंसर दबा कर लगाया जाता है आपको पता है अपको पता है और अस्ट्रियोग्राफ के होता है चोड़ाई लंबाई वह मोटाई दिखाई जाती है इसमें और जैसे इमारत मिनार गुमबदाली दि सतों αναची है, इस यह समान दूरी पर केले होती है जैसे यह बॉर्डड होता है, इसमें समान दूरी पर केले थैसा समान दूरी तो अधियावका क्लेट रूट बैंट की इता अ्युक्त और रिृभी का उत्शिक लेगी जाता है, जी सविक्शभर इता है तो इस तरीके से इसमें द्री वियामी उसका concept बच्चे को clear हो सकता है उसके बाद है हमारा द्रिश्य शिवे शामगरी की उपयोगिता क्या है तो इसे चात्रो इसके द्वारा चात्रो को इंद्रय अनुभव प्रदान के जाते हैं तो अगर ताजमल के बारे में बताना है अगर हम ताजमल का मौडल दिखा लेंगे तो बच्चे एक रियल आनुभव लेगा उसके हैं लेकिन वह उसको फील कर पाएगा कि हा ताजमल आह साहिए बिलकुल ऐसा दिखता होगा चीक है उसके बाद है हमारा इसके परियोग से चात्रों को ग्यान प्राप्ती के लिए प्रेजित के जाता है बचा मोटिवेट होता है अगर आप क्लास में कुछ यूज करते हैं बढ़ाने के लिए बचा बहुत मोटिवेट होता है चोथा है यह समगरी पिछडे हुए बालकों को शिक्षा देने के लिए बहुत तुप होगी जो भी आपकी क्लास में जो पिछडे बच्चे हैं जो पढ़ने में थोड़े से वीक हैं तो उनको यह बहुत हैल्प करता है ब्लास्ट है हमारा सबसे प्रमुकलाब यह है कि इसके द्वारा प्रभावत पादक वातरवरन उत्पन की रता है जिससे चात्र ग्यान इंदरिये अनुभव प्राप्त करता है और नवीन बातों को आसानी से वो ग्रहेंड कर लेता है पाने पिन पिया है और तब आपको समझ आया होगा और मेरी कोशिच रही है पूरी-पूरी कि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँ और प्लीज प्लीज अगर आपको मेरी महनत अच्छी लगते है मैं महनत करती हूँ आप लोगों के लिए कि आपका एक्जाम निकल जाए क् मॉअक टेस्टेस आएगा उससे हम लोग कुछ हेल्प ले लेगे कि ऐडियो लग जाएगा कि किस लेवल का आता है फिर मैं फटा-फट से करा दूगी बटू कमॉप टेस्ट का मतर्म में क्या ही बताऊ आप क्या ही लेवल हम उससे क्या-क्या हम लोग उससे आइडिया ले तो इसलिए अब मुझे ऐसे फटा-फट से ऐसे content सारा उठा के मुझे ऐसे फटा-फट से करवाना पड़ रहा है marathon के हिसाब से कि आपका जल्दी से आपका जो है clear हो जाए exam बाकी तो देखते हैं क्या है बाकी जो भी आपका experience और exam देने का टेकर तेक्या थैंक यू